ट्रेन को देख के सबके दिमाग में एक चीज़ ज़रूर आती होगी जो ट्रेन में ज़्यादा घूमे नहीं है। हम बात करें फ़र्स्ट एसी में क्या होता है, सेकंड एसी में क्या है और थर्ड एसी में क्या है, इन तीनों में क्या डिफरेंस होता है। ऐसे तो सबको ये आइडिया लगता है कि डिफरेंस एक ही होगा, इनके प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई है और ज़्यादा कुछ नहीं होगा, लेकिन नहीं, काफ़ी कुछ होता है। जो फ़र्स्ट एसी में है वो सेकंड एसी में नहीं होगा और थर्ड एसी में नहीं होगा। अगर हम बात करते हैं, स्टार्ट ही किससे करते हैं, फ़र्स्ट एसी से। तो सबसे पहली मैं बात करूं, जो फ़र्स्ट एसी रहता है, एक तो एक्सपेंसिव काफ़ी होता है, उसका किराया काफ़ी ज़्यादा रहता है। इवन जो फ्लाइट का किराया रहता है उसके मतलब साथ ही, मतलब पास पास ही रहता है जो फ़र्स्ट एसी का किराया रहता है। और इसमें अगर हम बात करें तो इसमें आपको जो फ़र्स्ट एसी में होता है आपको कैबिन मिलते हैं, मतलब पूरी प्राइवेसी, फुल प्राइवेसी मिलेगी। डोर उसमें रहता है, विंडोज़ पे कर्टन्स रहेंगे। और होता क्या है, अगर हम इसको कंपेयर करते हैं, ऐसे तो जो थर्ड एसी होता है उसमें 64 से 72 बर्थ होते हैं, मतलब बैठने सोने की जगह होती है 64 से 72। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जो यहाँ पे 16 टू 24 बर्थ आपको देखने को मिलेंगे। मतलब इसमें एक कैबिन बनाया होता है जिसको बाहर से डोर रहेगा और अंदर जहाँ तो दो लोगों का बर्थ रहेगा या चार लोगों का बर्थ रहेगा, वो डिपेंड रहता है, मतलब ट्रेन पे भी डिपेंड होता है। और मोस्टली यही होता है कि एक, एक साइड चार बर्थ रहते हैं और अगले कैबिन में दो बर्थ रहते हैं, उसी हिसाब से आपको वो प्रोवाइड किया जाता है। इसमें आपको डस्टबिन मिलता है, मतलब आपके लिए लैंप रहेगा, प्राइवेट लैंप रहेगा, आप खुद उसको यूज़ कर सकते हो, कर्टन्स रहते हैं। तो इसमें फुल सुविधा होती है, मतलब जो खाने का मेन्यू होता है वो भी आप चूज़ कर सकते हो, आपको एक अच्छी मील मिलेगी। जो नई नई ट्रेन्स आती जा रही हैं, मतलब फ़र्स्ट एसी वाली, उसमें और फैसिलिटीज़ हैं। बाथरूम पूरे फ्रेश रहते हैं, मतलब यूज़ के लिए। वैसे अगर आप स्लीपर या थर्ड एसी में चले जाओगे, बाथरूम की बहुत बुरी हालत है वहाँ। और फिर हम बात करते हैं फ़र्स्ट एसी में आपको जो नई वाली आ रही हैं, जैसे अटेंडेंट को आप स्विच होता है क्लिक करके अटेंडेंट वहाँ आ जाएगा, आपको ऑर्डर ले सकता है, वैसा भी फैसिलिटी वहाँ दी हुई है। तो एक तरफ कैबिन रहते हैं, एक तरफ वॉकवे रहता है, तो काफ़ी अच्छी फैसिलिटी रहती है। जो उसके स्लीपिंग बर्थ होते हैं वो अच्छे कुशन उसमें होते हैं, जो वहाँ पे आपको आ, लगा लो पिल्लो दिया या चादर दी या कोई ब्लैंकेट दिया, वो नया बिल्कुल फ्रेश आपके लिए दिया जाता है। तो फ़र्स्ट एसी क्लास मेरे ख्याल में सबसे अच्छी क्लास है। अगर आप थोड़ा एक बार ज़रूर, अगर ट्रेन में आप सफ़र करते हो तो एक बार ज़रूर आपको फर्स्ट क्लास एसी में जाना चाहिए। फिर हम आते हैं सेकंड एसी में। तो सेकंड एसी में क्या होता है, जैसे हमने बात की थी जो कैबिन होता है उसमें दो से चार बर्थ होते हैं, मतलब ठीक है। लेकिन सेकंड एसी में क्या हो जाता है, यहाँ पे छः बर्थ होते हैं, मतलब यहाँ पे दो नीचे, दो ऊपर दो नीचे, मिडल वाला बर्थ नहीं होता है। इसमें क्या होता है, मिडल वाला बर्थ नहीं होता है, लेकिन जो साइड पे लोअर और अपर बर्थ रहता है, जैसे आप वीडियो में देख रहे हो, ठीक है। और इसको मैं कंपेयर करता हूँ थर्ड एसी से। थर्ड एसी में क्या होता है, उसमें आठ बर्थ होते हैं। यहाँ सेकंड एसी में हमने देखा था कि यहाँ मिडल वाला बर्थ नहीं होता है, लेकिन थर्ड एसी में मिडिल वाला बर्थ भी होता है, उस पर हम बाद में आते हैं, कंपैरिजन में आपको बता रहा था। जैसे इसमें 16 लोगों का बर्थ रहता था सोने के लिए और st Ac में 48 से चौवन लोगों का बर्थ होता है। इसमें आपको कर्टन्स मिलते हैं, विंडो के लिए कर्टन मिलेगा, खुद की प्राइवेसी के लिए कर्टन मिलेगा। यहाँ कोई कैबिन डोर वगैरह नहीं होगा, कोई अलग से कैबिन नहीं होगा, ओपन होगा, लेकिन कर्टन्स आपको मिलते हैं। लैंप इसमें आपको पर्सनल यूज़ के लिए मिलता है। और जो खाना इसका होता है, जो st Ac और थर्ड एसी का खाना सेम रहता है, इसमें आपको कोई अलग नहीं मिलेगा। जैसे फ़र्स्ट एसी में अलग से मेन्यू आपको मिलता है कई ट्रेन में, तो यहाँ पे आपको वो नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो बाथरूम है वो क्लीन होंगे और काफ़ी फैसिलिटीज़ आपको दी जाएंगी। जो कुशन होते हैं, मतलब सोने के लिए बर्थ है, वो भी थोड़ी अच्छी होती है, नरम होती है as compare to third AC. अब आते हैं हम थर्ड एसी में। थर्ड एसी में क्या होता है, समझ लो जो हमारा स्लीपर है, स्लीपर कंपार्टमेंट है, स्लीपर और थर्ड एसी में कुछ ज़्यादा इतना डिफरेंस नहीं रहता है। बस थर्ड एसी में ये होगा कि आपको वहाँ एसी मिल रहा है, आपको वहाँ चद्दर्स मिलेंगी, ब्लैंकेट मिलेगा, पिल्लो मिलेगा, ना वहाँ कर्टन्स आपको देखने को मिलेंगे और ना इतनी कोई फैसिलिटी होती है। बाथरूम भी काफ़ी ज़्यादा गंदे होते हैं। मैं अपना ये अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि मैं तीनों में सफ़र किया और मैं तीनों में देखा कि क्या क्या मेरे को देखने को मिला है। और बाथरूम गंदे होते हैं, रश काफ़ी ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू स्लीपर और थर्ड एसी में सेम ही है। लेकिन अगर आप थोड़ी प्राइवेसी, थोड़ा अच्छा कंफर्ट चाहते हो तो थर्ड एसी में जा सकते हो। लेकिन सबसे अच्छा जैसे हमने देखा फ़र्स्ट एसी था, तो इसमें जो थर्ड एसी में बर्थ्स होती हैं 64 से 72 बर्थ होती हैं। और यही चीज़ मेन डिफरेंस है इन तीनों में। बाकी किराए का तो आपको पता ही है। तो आई होप आपको आइडिया लग गया होगा कि तीनों एसी में से कौन से अच्छे हैं। तो ऐसी वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो।